Welcome back to yippi gaming guys ये देखो आज मैं जैसी ही सुबह सोकर उठा ना, मैंने एक चीज नोटिस करी कि हमारे पड़ोस वाले अंकल अपने घर के ऊपर कुछ बनवा रहे हैं। ये देखो, ओ भाई साहब SHINCHAN तू देख रहा है यहाँ पर अंकल यार अपने घर के ऊपर कितनी सारी चीजें लगवा रहे हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया एक आप हो जो कि यार कभी भी कुछ नहीं बनवाता। अरे हाँ कलुए तुझे भी तो कुछ ना कुछ बनवाना चाहिए। अरे फ्रैंकलिन भैया प्लीज मेरे को एक बहुत बड़ा वाला घर बनवा के दो ना।
अरे SHINCHAN शांत रहे, पहले देखने तो दे यहाँ पर हो क्या रहा है। देखो गाइस यहाँ पर अंकल बहुत सारे लोगों से काम करवा रहे हैं, यहाँ पर वर्कर्स भी बहुत सारे काम कर रहे हैं। और भाई वो वो क्या है?
अरे भाई कौन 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 है बताना कलुए।
अरे भाई वो कौन नहीं, वो एक चीज है भाई, ये तो लकड़ियां लग रही है ग्रीन वाली, पता नहीं गाइस हो क्या रहा है। मैं अपने छत से देखने जा रहा हूँ।
अरे जाओ फ्रैंकलिन भैया देख के आओ, और प्लीज यार इस टाइप की चीज हमें भी बनवानी चाहिए, इसके बारे में सोचना।
अरे तू शांत रहे भाई साहब SHINCHAN, तू हमेशा मेरे से पैसे खर्च करवाता रहता है। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, मैं तो अपने छत पर पहुंच गया हूँ। और गाइस देख रहे हो यहाँ पर सही में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं और साथ ही में भाई यहाँ पर बहुत सारी चीजें रखी हुई हैं। एक तो बहुत ही बड़ी वाली लकड़ी भी दिख रही है, पता नहीं गाइस इतने बड़े लॉक्स क्या कर रहे हैं यहाँ पर।
अरे फ्रैंकलिन भैया अंकल कुछ स्पेशल चीज बनवा रहे होंगे।
अरे भाई हमने तो ध्यान ही नहीं दिया भाई, अंकल अपने घर की modifications करवा रहे हैं, मतलब अपने घर को अपग्रेड करवा रहे हैं, पहले से भी बड़ा करवा रहे हैं।
अरे भाई कलुए क्या बात कर रहा है, और हमारा घर इतना पिद्दी सा रह जाएगा।
अरे सही बात है गाइस, हमारा घर तो हाइट के मामले में छोटा ही रह जाएगा।
अरे हाँ वो अपने घर की लेंथ इंक्रीज करवा रहे हैं। अरे भाई कलुए तू भी यार कुछ ना कुछ करवाना।
अरे भाई मैं कैसे करवाऊं भाई, मेरे पास तो पैसे भी नहीं है।
अरे फ्रैंकलिन भैया प्लीज कुछ करवाओ, जल्दी से नीचे आओ।
अरे भाई सही बात है गाइस, देख रहे हो यहाँ पर सही में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। एक बंदा तो वेल्डिंग कर रहा है, दूसरा बंदा पता नहीं क्या साफ कर रहा है। और भाई यहाँ पर भाई बंदे फोन वोन पे भी बात कर रहे हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया प्लीज प्लीज नीचे आओ, मेरे को भी यार कुछ बनवा के दो।
अरे भाई सही बात है, चलो गाइस हम भी अपना सिस्टम बिठाते हैं और कुछ ना कुछ सोचते हैं। SHINCHAN तू क्या सोच रहा है?
अरे फ्रैंकलिन भैया मैं सोच रहा हूँ क्यों ना हम लोग एक बहुत ही बड़ी वाली बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन करवा लें।
अरे नहीं भाई साहब SHINCHAN, उसमें बहुत सारा पैसा लग जाएगा भाई, इतना पैसा नहीं है मेरे पास, तेरे को पता नहीं आजकल भाई बहुत ही ज़्यादा पैसे लग रहे हैं बिल्डिंग बनवाने में।
अरे फ्रैंकलिन भैया प्लीज यार आप हर चीज के लिए मना कर देते हो, तो एक काम करते हैं फ्रैंकलिन भैया, बहुत बड़ी सी बिल्डिंग नहीं तो एक छोटा सा ट्री हाउस, इसके लिए तो हाँ कर दो।
ट्री हाउस, ट्री हाउस क्या होता है?
अरे भाई ट्री हाउस क्या चीज होती है? अरे फ्रैंकलिन भैया ट्री हाउस नहीं पता? अरे देखो मैं बताता हूँ, ट्री हाउस एक्चुअली एक बहुत ही छोटा सा प्यारा सा घर होता है जो कि जमीन पे नहीं लेकिन पेड़ के ऊपर बनता है, इसलिए उसका नाम होता है ट्री हाउस, यानी कि ट्री के ऊपर एक प्यारा सा हाउस।
अरे भाई ट्री हाउस का क्या करेगा भाई, वो तो एक ही बार में झटके में ही टूट सकता है अगर आंधी तूफान आई तो।
अरे नहीं फ्रैंकलिन भैया उसे बहुत ज्यादा मजबूती से बनाते हैं, कंस्ट्रक्शन वाले जो वर्कर्स होते हैं वो बहुत अच्छे से बनाते हैं। प्लीज यार ये चीज बनवा दो, इसमें ज्यादा पैसा भी नहीं लगेगा।
चलो गाइस SHINCHAN और चॉप इतना जिद कर रहे हैं तो भाई आज हम बनवाते हैं फिर एक ट्री हाउस।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया मजा आएगा, एटलीस्ट ट्री हाउस तो बनाने में बहुत ज्यादा मजे आएंगे ही।
अरे हाँ सही बात है गाइस, चलो फटाफट से चलते हैं और ट्री हाउस बनवाने का सोचते हैं। अरे SHINCHAN तेरे को पता है ये ट्री हाउस कहाँ बनता है?
अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे को तो नहीं आइडिया है। अरे एक काम कर सकते हैं, सबसे पहले यार कॉन्ट्रैक्टर अंकल को ढूंढते हैं, क्या पता वो हमारी हेल्प कर दें।
अरे हाँ ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया। चलो गाइज मैं तो चला गाड़ी निकालने, उसके बाद चलते हैं कॉन्ट्रैक्टर वाले बंदे के पास और उससे अपने घर के बारे में पूछेंगे, मतलब जो ट्री हाउस होता है ना उसके बारे में पूछेंगे, पूछेंगे कि भाई तू क्या हमारा ट्री हाउस बना सकता है। तो चलो गाइज ये दोनों भी रेडी हो गए, फटाफट से गाड़ी में बैठते और चलते सीधा कॉन्ट्रैक्टर के पास।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये बताओ मेरे को कि कॉन्ट्रैक्टर अंकल मिलेंगे कहाँ पे?
अरे जहाँ पर कंस्ट्रक्शन होती है ना वहीं पर मिल जाएगा वो। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, उसको ढूंढना तो आसानी है।
अरे हाँ बात तो सही है, वहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं जो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं और करवाते हैं।
अरे भाई साहब SHINChan तेरे को एक ट्री हाउस बनवाना है ना?
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया मैं तो सोच रहा हूँ जैसे ही मेरा ट्री हाउस बन जाएगा उसमें मैं हमेशा हमेशा के लिए शिफ्ट हो जाऊंगा और पूरे एक साल बिताऊंगा।
अरे भाई साहब SHINChan तू एक दो दिन में ही बोर हो जाएगा, देख लियो।
अरे हाँ एक दो दिन में ही हवा टाइट हो जाएगी। अरे ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं पूरे एक साल तक रह सकता हूँ अपने ट्री हाउस के अंदर।
चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, हम तो चले सीधा फटाफट से कॉन्ट्रैक्टर को ढूंढने।
अरे हाँ हाँ जल्दी से चल कलुए, फटाफट से भगा ले गाड़ी को।
ये देखो गाइस हम अपनी गाड़ी भगाते भगाते इस कंस्ट्रक्शन साइट पर पहुंच गए और यहाँ पर भाई बहुत सारी चीजें दिख रही है। देख रहे हो गाइस वहां पर बड़ी बड़ी कंस्ट्रक्शन ट्रक्स भी हैं।
हाँ फ्रैंकलिन भैया बात तो सही है, ये देखो यार कितनी बड़ी बड़ी ट्रक्स है। और भाई कलुए इनका साइज देख रहा है।
अरे हाँ भाई बहुत ही ज्यादा मैसिव है। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, हमें तो कॉन्ट्रैक्टर चाहिए होगा। चलो फटाफट से एक बंदे को ढूंढते हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया कोई ना कोई तो होगा यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर या फिर कोई ना कोई बिल्डर। फटाफट से उनके पास चलते हैं और बातचीत कर लेते हैं। और भाई कोई भी नहीं दिख रहा कलुए, यहाँ पे तो चारों तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा है।
सही बात है। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, गाड़ी भगाते और आगे चलते। ओ my God सही बात है, यहाँ पर तो एक भी बंदा नहीं दिख रहा। वेट ये अंकल क्या कर रहे हैं?
अरे पता नहीं फ्रैंकलिन भैया इन्हीं से बात कर लो, इन्हीं से पूछ लो, हमें कॉन्ट्रैक्टर चाहिए।
अरे अंकल आप मेरी एक सेकंड मदद करेंगे?
अरे बच्चे बताओ क्या हुआ?
अरे अंकल आप ऐसे किसी बंदे को जानते हो जो हमारा घर बनवा दे?
अरे घर घर तो हम लोग नहीं बनाते, वैसे मैं भी एक कॉन्ट्रैक्टर हूँ, मैं भी बिल्डर हूँ, लेकिन हम लोग बड़ी बड़ी चीजें बनाते हैं जैसे कि डैम, बहुत बड़े बड़े बिल्डिंग्स, स्काई स्क्रेपर्स वगैरह बनाते हैं हम लोग।
अरे अंकल मेरे को इतनी बड़ी चीजें नहीं बनवानी, मेरे को एक छोटा सा चीज बनवाना है, ट्री हाउस बनवाना है।
अरे ट्री हाउस ये सब हम नहीं बनाते, हम नहीं बनाते बच्चे, जाओ जाओ यहाँ से।
अरे SHINChan ये तो अंकल बोल रहे नहीं बनवाते।
नहीं यार ऐसा नहीं हो सकता यार, प्लीज इन्हें लेके चलो ना फ्रैंकलिन भैया, बोलो बोलो ना कि हम कितने भी पैसे दे देंगे।
अरे अंकल आप अगर हमारा ट्री हाउस बनवा दोगे ना तो हम आपको मुंह बोली कीमत दे देंगे।
अरे क्या बोला, मुंह बोली कीमत?
अरे हाँ जितना आप बोलोगे उतने पैसे दे देंगे।
अरे ठीक है, अगर तुम बोल रहे हो तो ठीक है, मैं तुम्हारा ट्री हाउस बना दूंगा, लेकिन टोटल पाँच करोड़ रुपए लगेंगे।
पाँच करोड़ ट्री हाउस के भाई ये कुछ ज्यादा नहीं है।
अरे वो ट्री हाउस बहुत अच्छा होगा, तुमने ऐसी ट्री हाउस देखी नहीं होगी कभी लाइफ में।
अरे SHINChan भाई बहुत सारे पैसे लगने वाले हैं आज तो।
अरे फ्रैंकलिन भैया कोई बात नहीं यार, जुगाड़ तो आप कर ही लोगे। और भाई कुल हाँ कर दे, नहीं तो कोई बंदा नहीं मिलेगा।
ठीक है ठीक है कॉन्ट्रैक्टर डील पक्की, जल्दी से आप हमारा ट्री हाउस बनवा दें।
अरे वो सब तो ठीक है, लेकिन उसके लिए एक प्लॉट चाहिए, क्या तुम लोगों ने प्लॉट खरीद लिया है?
प्लॉट तो नहीं खरीदा, प्लॉट में कितने पैसे लगेंगे?
अरे वो तो तुम्हें खुद ही देखना पड़ेगा, जाओ पहले एक प्लॉट खरीदो उसके बाद मेरे पास आना।
अरे SHINChan ये तो हमें पता ही नहीं था भाई, ऐसा होता है क्या? SHINChan क्या कर रहे हैं आज हम?
अरे फ्रैंकलिन भैया हमें तो पता ही नहीं था। अरे भाई मेरे को लगा हमारे घर के ऊपर ही ट्री हाउस बन जाएगा, अंकल कह रहे प्लॉट खरीदना पड़ेगा।
अरे भाई प्लॉट वाले बंदे कहाँ मिलेंगे भाई, अब तो हमें ज़मीन खरीदनी पड़ेगी।
अरे फ्रैंकलिन भैया कॉल वॉल मिलाओ यार, किसी से बातचीत करो और वो नंबर दे देंगे आपको।
चलो गाइस पहले यहाँ से बाहर निकलते हैं कंस्ट्रक्शन साइट से, अब फिर पता करेंगे उसके बारे में।
अरे हाँ, और उसके बाद हमारे कॉन्ट्रैक्टर अंकल को बुला लेंगे उसी वाले जगह पे।
चलो गाइस फटाफट से पहले एक ज़मीन खरीदते हैं। तो चलो गाइस मैंने थोड़ा रिसर्च करा था और मेरे को एक ज़मीन मिल गई है यहाँ पर, इसी लोकेशन के आसपास ही होनी चाहिए वो ज़मीन।
अरे फ्रैंकलिन भैया अंकल को बुला लिया है ना आपने लोकेशन पे?
अरे हाँ अंकल को तो बुला लिया है। चलो गाइस ज़मीन देखने चलते हैं। हमने फाइनली एक ज़मीन ढूंढ ली है, अब देखते हैं उसका स्ट्रक्चर और लोकेशन और उसका लैंड साइज।
अरे भाई कलुए कहाँ है भाई, मेरे को तो ना कोई बंदा दिख रहा है ना जमीन। एक सेकंड, यही अंकल है क्या?
अरे हाँ भाई यही तो ज़मीन है।
अरे फ्रैंकलिन भैया मिल गए, बड़ी जल्दी आ गए। अरे भाई ये लोग जमीन बेचने के लिए कितने ज्यादा उतावले रहते हैं।
भाई ये तो एक सेकंड में ही पहुंच जाते हैं। अरे अंकल अंकल मेरे को एक ज़मीन चाहिए, आप ही हो क्या जिससे मेरी बात हुई थी फ़ोन पे?
अरे हाँ तुम फ्रैंकलिन हो क्या?
अरे हाँ मेरा नाम तो फ्रैंकलिन है अंकल, और बताओ कैसे हो आप?
अरे मैं तो बढ़िया हूँ, लेकिन मेरे को ये बताओ कि तुम्हारे को यही वाली जमीन फाइनल करनी है या दूसरी दिखाऊं?
नहीं नहीं यही बढ़िया लग रही है SHINChan. देख यहाँ से और अलग ही लेवल का नज़ारा भी है, यहाँ से हमारा पूरा शहर दिख रहा है। और भाई ये देखो गाइस यहाँ पर कोई ऑडिटोरियम भी है।
अरे फ्रैंकलिन भैया उसको छोड़ो ना, हमारी जो जमीन है उसको देखो। अरे भाई कलुए हमारी जमीन में इतने सारे छोटे छोटे पेड़ भी हैं, पौधे भी हैं और ऊपर से बैरिकेड तो ऑलरेडी हो रखी है।
सही बात है, बैरिकेटिंग ऑलरेडी हो रखी है। और गाइस यहाँ पर हमारा बड़ा सा ट्री हाउस बनेगा, भाई मजा ही आ जाएगा। सही बात है भाई, सही है सही है लोकेशन और भाई लैंड साइज तो बहुत ही परफेक्ट है।
अरे ट्री हाउस बनवाना है क्या आपको?
अरे हाँ ट्री हाउस बनवाना है, ट्री हाउस के लिए ये जमीन तो बहुत ही परफेक्ट रहेगी।
हाँ जी, ट्री हाउस के लिए बहुत ही अच्छी है ये जमीन, क्योंकि यहाँ से आपको व्यू जो मिलता है वो भी बहुत अच्छा मिलता है। नीचे आपको पूरा शहर दिखेगा, यहाँ से पहाड़ दिखेंगे, बहुत प्यारा नज़ारा दिखेगा।
सही बात है भाई, तो गजब की लोकेशन है। चलो गाइस अब फटाफट से इस प्लॉट को खरीदते हैं।
अरे हाँ हाँ डील डन कर लो, अंकल से बातचीत करो और उसके बाद ये प्लॉट आज से हमारा हो जाएगा।
ठीक है ठीक है अंकल, इस प्लॉट का प्राइस तो बता दो।
अरे इस प्लॉट का प्राइस बस वही कुछ तीन करोड़ रुपए है।
ओ भाई चलो गाइस तीन करोड़ अंकल को अभी ऑनलाइन ट्रांसफर करते हैं।
अरे ठीक है ठीक है, जल्दी से ट्रांसफर करो और ये जमीन तुम्हारे नाम हो जाएगी।
चलो गाइस फाइनली अंकल को मैंने ऑनलाइन पैसे भेज दिए। अंकल पैसे आ गए ना आपके पास?
अरे हाँ हाँ पैसे तो आ गए। चलिए एंजॉय कीजिए, बाकी पेपर वर्क तो हम बाद में करते रहेंगे। आज से ये जमीन आपकी हुई।
फाइनली गाइस मैंने इतनी बड़ी जमीन खरीद ली। देख लो गाइस यहाँ पर हमारा बनेगा बहुत ही बड़ा ट्री हाउस, फिर तो बहुत ही मजा आ जाएगा। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, अब चलते हैं भाई कंस्ट्रक्शन वाले बंदे के पास।
अरे हाँ हाँ फ्रैंकलिन भैया कंस्ट्रक्शन वाले बंदे के पास, मतलब वो कॉन्ट्रैक्टर अंकल के पास जाना है ना?
अरे हाँ हमने फाइनली एक लैंड खरीद लिया, फटाफट से चलते हैं और ट्री हाउस बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। अरे SHINChan ये देख, हम उसी कंस्ट्रक्शन वाले साइट पर दोबारा से पहुंच गए। फटाफट से अंकल के पास चलते हैं और अंकल को अपना जमीन दिखाते हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया अंकल से पहले पूछ तो लो, बता तो दो।
अरे अंकल फाइनली हमने एक ज़मीन परचेज कर ली है।
अरे बड़ी जल्दी कर लिया यार तुमने जमीन परचेज, चलो कोई बात नहीं। तो आप प्लान क्या है फटाफट से बताओ मेरे को।
अरे अंकल चलो ना आप हमारा एक बार ज़मीन भी देख लेना और वहाँ पर ट्री हाउस का पूरा आप एक बार स्ट्रक्चर बता देना कैसे बनेगा।
अरे ठीक है ठीक है, तो चलो कैसे चलना है, तुम्हारी कार में चलूं क्या?
अरे हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं, आकर बैठो अंकल।
ठीक है ठीक है, अभी बैठता हूँ। तो चलो फ्रैंकलिन जरा हम भी बैठे तुम्हारी गाड़ी में और चलते हैं तुम्हारे लोकेशन को देखने। कहाँ है तुम्हारा लोकेशन, कहाँ है तुम्हारा प्लॉट और कैसी चीजें बनानी है, क्या बनवानी है, सब मेरे को तुम अपनी लोकेशन पे जाने के बाद समझा देना, ठीक है फ्रैंकलिन?
अरे हाँ ठीक है ठीक है, मैं समझा दूँ अंकल। चलो गाइस फटाफट से अंकल को हम अपनी ज़मीन दिखाते हैं। देखो अंकल देखो, हम पहुंच गए अपनी ज़मीन के पास। यही है ज़मीन जो मैंने खरीदी थी।
अरे वाह, ये जमीन तो बड़ी अच्छी है, यहाँ से तो नज़ारा बड़ा ही प्यारा दिखेगा। ओ my God, ऐसी जमीन तुम्हें मिली कैसे?
अरे मिल गई अंकल, मिल गई, बस मिल गई। पैसा होना चाहिए आज के डेट में सारी चीज़ें मिल जाती है। और गाइस देखो यहाँ पर हमारा बनेगा ट्री हाउस बिल्कुल मिडल में।
अरे मिडल में, ओ my God, यहाँ तो कोई ट्री भी नहीं दिख रहा मेरे को। एक सेकंड, यहाँ पेड़ कहाँ है जिसके ऊपर तुम ट्री हाउस बनवाना चाहते हो?
अरे अंकल वो सब तो आप देखोगे ना, आप पैसे भी तो ले रहे हो।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये ये क्या बोल रहे हैं अंकल?
अरे देखो, मैंने जो पाँच करोड़ का प्राइस बताया ना तुम्हारे को, वो सिर्फ और सिर्फ लेबर कॉस्ट है। रॉ मटेरियल यानी कि जितना भी सामान होगा वो तुम्हें खुद से लाना पड़ेगा।
अरे भाई ये ये क्या भाई, आज तो मैं लुट ही जाऊंगा गाइस, आज तो बहुत सारे पैसे लग जाएंगे। अंकल टोटल बताओ ना कितना प्राइस लग जाएगा इसको बनवाने में।
अरे देखो मेरे ख्याल से टोटल दस करोड़ लग जाना चाहिए। पाँच करोड़ मेरा, पाँच करोड़ का रॉ मटेरियल मेरे ख्याल से।
अरे ठीक है ठीक है अंकल, आप कॉस्ट की चिंता मत करो, आप बस मेरा काम करके दो।
तो ठीक है, तब तक मैं अपने वर्कर्स को बुला लेता हूँ, वो यहाँ पे बाकी काम देखेंगे। और तुम एक काम करो, मार्केट जाओ और वहां से एक बुलडोजर को रेंट पे लेके आओ, ठीक है फ्रैंकलिन?
ठीक है ठीक है, मैं समझ गया। चलो गाइस अब फटाफट से चलते हैं और रेंट करते हैं एक बुलडोजर को।
अरे फ्रैंकलिन भैया चलो, इसमें तो मजा आएगा।
अरे भाई बुलडोजर की सवारी करूंगा आज तो मैं।
तो चलो गाइस हम लोग पहुंच गए हैं बुलडोजर लेने। और गाइस मेरे को लग रहा है यहीं से मिल जाएगा बुलडोजर हमें।
अरे फ्रैंकलिन भैया यहाँ पे कितनी बड़ी कंस्ट्रक्शन चल रही है। अरे हाँ कितने टाइम से ये कंस्ट्रक्शन हो रही है, अभी तक कंप्लीट हुई नहीं।
और गाइस अंकल ने भी यहीं की लोकेशन दी थी जहां से हमें बुलडोजर रेंट पे मिल सकती है। चलो गाइस देखते हैं। अरे हाँ भाई यहाँ पर तो बहुत सारे बुलडोजर्स हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे ख्याल से ये लोग काम कर रहे हैं, ये लोग क्यों देंगे अपने बुलडोजर्स?
अरे नहीं दे देंगे। अरे अंकल मेरे को ना एक ना बुलडोजर चाहिए रेंट पे।
अरे रेंट पे चाहिए क्या? रेंट पे ठीक है, एक दिन का इसका पाँच हजार रुपये रेंट लगेगा।
अरे हाँ ठीक है ठीक है, दे दो फटाफट से अंकल को मैं पेमेंट कर देता हूँ। चलो गाइस फाइनली अंकल मैंने आपको पेमेंट दे दी है पाँच हजार की। फटाफट से बुलडोजर बता दो मैं कौन सा ले जाऊँ।
अरे कोई भी ले जाओ यार, सारी बुलडोजर सेम है, लेकिन याद रखना बुलडोजर को कुछ होना नहीं चाहिए।
अरे हाँ हाँ हम उसका खास ध्यान देंगे। चलो गाइस यही लेके चलते, यही कुछ खास सी लग रहा है। अरे SHINCHAN चॉप जल्दी से आ जाओ, इसके ऊपर बैठो।
अरे ठीक है फ्रैंकलिन भैया अभी आते हैं।
अरे हर दिन के पाँच हजार है, आज का हो गया है, कल का पैसा दोबारा चाहिए मेरे को।
अरे हाँ हाँ एक ही दिन का काम है हमारे को तो।
अरे ठीक है ठीक है, एक दिन बाद ले आना वापस। अरे रुक जा फ्रैंकलिन भैया, हम भी आते हैं।
चलो गाइस ये दोनों बुलडोजर पे तो बैठ गए और गाइस हमें ना बाद में आकर अपनी गाड़ी भी यहाँ से उठानी पड़ेगी।
अरे वो तो उठा लेंगे फ्रैंकलिन भैया, अपना ही शहर है, कौन ले जा रहा हमारी गाड़ी।
अरे भाई लॉस सैंटोस में भाई बड़े बड़े चोर है, पता नहीं तेरे को।
अरे भाई बात तो सही है, लेकिन हमारा कलुआ जो है वो सबसे बड़ा चोर है। <laughs> ये तो बहुत बड़ी वाली बेइज्जती कर दी फ्रैंकलिन भैया आपकी हमारे चौप ने।
अरे अरे कोई दिक्कत नहीं, चलो गाइस फटाफट से इस बुलडोजर को लेकर चलते हैं उस कंस्ट्रक्शन साइट पर, मतलब हमारे ज़मीन पर।
अरे भाई कलुआ ये तो बहुत स्लो है। अरे भाई ये तो बहुत ही ज्यादा धीरे चल रही है।
अरे हाँ भाई ऐसे तो हम भाई बहुत ही ज़्यादा लेट पहुँचेंगे।
अरे फ्रैंकलिन भाई एक काम करो, एक दो गाड़ियों को यार इससे उठा के देखो। अरे हाँ एक दो गाड़ियों को उठा के चेक कर, क्या पता ये खराब बुलडोजर हो।
अरे हाँ भाई मैंने तो ये सोचा ही नहीं भाई ये उठता कैसे है।
अरे फ्रैंकलिन भैया देख लो, कहीं खराब ना निकले, पांच हजार रुपए हमारे चले जाएंगे एक दिन के।
चलो गाइस एक बार ना टेस्ट करते हैं भाई, सही बात है ये उठता कैसे है।
अरे भाई साहब तेरे को बुलडोजर चलाने आती नहीं है क्या कलुए?
अरे रुको भाई पता नहीं यार कैसे चलता है। अरे हाँ हाँ हिल रहा है। अरे भाई ये देखो गाड़ी, ओ भाई गाड़ी उछाल दी इसने तो।
अरे भाई कलुए ये तो गाड़ी पलट सकता है। अरे ये है इसकी असली पावर। अरे हाँ ये असली बुलडोजर है।
सही बात है ये तो वर्किंग है भाई बिल्कुल। चलो गाइस अब फटाफट से आगे चलते हैं और इन सभी गाड़ियों को रास्ते से हटाते हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये बुलडोजर तो बहुत ही मस्त चीज है। अरे भाई खिलौना नहीं है जो हम लोग इससे खेलेंगे, लेकिन मजा आ रहा है ना।
अरे हाँ मज़ा तो बहुत आ रहा है। चलो गाइस अब फटाफट से इसको लेकर चलते हैं अपने ज़मीन के पास।
अरे हाँ हाँ जल्दी से लेके चल कलुए, अंकल ना वेट कर रहे होंगे।
चलो गाइस फुल स्पीड में भगाते हैं अपनी बुलडोजर को।
अरे फ्रैंकलिन भैया इसके सामने जो भी आएगा वो चूर चूर हो जाएगा। अरे भाई कलुए नीचे कर ले, नहीं तो फंस जाएंगे हम लोग।
सही बात है। चलो गाइस ये देखो गाइस बस हम पहुंचने ही वाले अपने ज़मीन के पास और गाइस हमारी बुलडोजर तो बहुत ही ज़्यादा मस्त लग रही है।
अरे फ्रैंकलिन भैया एक और गाड़ी को पलटो ना। अरे हाँ हाँ इसको पलट, इसको पलट कलुए।
हमारे रास्ते में कैसे आ रहा है, चल निकल भाई, इतनी ज़्यादा जुर्रत।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया इसको हटा दो रास्ते से। अरे भाई कलुए चल चल हो गया, अब एक काम कर अंकल के पास चल फटाफट से।
अरे अंकल ये देखो हम तो आपकी बुलडोजर ले आए।
अरे तुम ले आए क्या? अरे वाह वाह वाह, इसी चीज की तो जरूरत थी। अब तुम इसे यहीं पे रखो, मलबा होगा तो इसे हम हटा देंगे।
गाइस आप लोग देख रहे हो यहाँ पर कितने सारे लोग काम कर रहे हैं। अंकल बढ़िया काम करवा रहे हो आप तो।
अरे वो तो मेरे को पता ही है, तुमने मेरे को इतने पैसे दिए हैं तो काम अच्छे से करवाना पड़ेगा ना। यहाँ पे देखो एक बहुत बड़ा गड्ढा होगा, उसके बाद यहाँ पे पेड़ लगाए जाएंगे जिसके ऊपर तुम्हारा ट्री हाउस का बेस स्ट्रक्चर तैयार किया जाएगा।
अरे अंकल वो सब तो ठीक है, पर इसमें टोटल कितना टाइम लग जाएगा?
अरे देखो मेरे ख्याल से लग जाएंगे इसको बनाने में टोटल दो से चार दिन, मतलब तुम समझ सकते हो मोटा मोटा पाँच दिन के अंदर सारी चीजें रेडी हो जाएंगी।
चलो गाइस देखते भाई ये कब तक रेडी हो पाता है। अरे अंकल और कुछ लाना है क्या मार्केट से?
अरे हाँ हाँ मैं तुम्हारे को कुछ आइटम लिख के दे देता हूँ, वो सारे आइटम तुम एक ट्रक पे ले आओ, ठीक है ना फ्रैंकलिन?
ठीक है ठीक है अंकल जल्दी से बता दो क्या क्या लाना है। चलो अंकल ने तो बहुत सारी लिस्ट दे दी है, फटाफट से गाड़ी उठाते हैं यहाँ से, कोई आ जाए जल्दी से फिर गाड़ी उठाते हैं।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया हम अपनी गाड़ी तो वहीं पे छोड़ा है बुलडोजर वाले अंकल के पास।
रुको रुको एक रेड वाली गाड़ी आ रही है। अरे रोको रोको हमें आपकी गाड़ी चाहिए।
अरे
भाई कलवे जल्दी से उसको बंदे को बाहर निकाल और हमारे पास लेके आ।
चल निकल यहाँ से भाई, ये गाड़ी आज से मेरी। चलो गाइस, अरे भाई तुम दोनों कहाँ हो भाई? SHINChan और चॉप जल्दी से चलो मार्केट जाना है।
अरे ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया, वेट वेट अभी बैठते हैं।
चलो गाइस ये दोनों भी बैठ गए, फटाफट से चलते हैं मार्केट से सामान लाने। अरे SHINChan हमें ना बहुत सारी चीजें लानी होगी।
अरे फ्रैंकलिन भैया अंकल ने कौन कौन सी चीजें बताई हैं आपको, क्या क्या आइटम लिखवाए हैं लिस्ट के अंदर?
अरे भाई बहुत सारे वुड्स हैं और भी बहुत सारी चीजें हैं।
अरे भाई कलवे फटाफट से भगा ले, आज तो अंकल यार हम ही लोगों से काम करा रहे हैं, हम ही लोगों को वर्कर बना दिया।
अरे हाँ सही बात है। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, मज़ा तो इसी में है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया चलो वेट, आराम आराम से ले जाओ गाड़ी को। अरे नहीं फुल स्पीड में ले जाओ, टाइम नहीं है।
अरे हाँ टाइम नहीं है भाई, हमें आज ही भाई अपना ट्री हाउस बनवाना है।
अरे भाई वैसे पाँच दिन लगेंगे, आज भर में नहीं हो पाएगा।
अरे एटलीस्ट हम काम को थोड़ा जल्दी तो करवा सकते हैं ना, सामान अगर हम जल्दी दे देंगे तो। चलो फ्रैंकलिन भैया फटाफट से मार्केट के पास चलो।
तो ये देखो भाई पहले हम जो सामान लेंगे ना वो लेंगे लकड़ियाँ। तो गाइज आज हम जा रहे हैं लकड़ी मार्केट, लकड़ी मार्केट से हम बहुत सारी लकड़ियाँ लेंगे। ये देखो गाइज लकड़ी मार्केट तो आ गई।
अरे फ्रैंकलिन भैया यहाँ से हमें वुड्स यानी कि लॉग्स वगैरह लेने, लकड़ियाँ वगैरह। ओ माय गॉड कितनी सारी लकड़ियाँ हैं
भाई, अच्छी क्वालिटी वाली लेंगे भाई जो कि हमारे ट्री हाउस को मजबूती दे।
अरे भाई कलवे ये अंकल है क्या?
अरे अंकल लकड़ियाँ कितने की दी?
अरे लकड़ियों का अलग अलग प्राइस है, तुम्हें कौन सी लकड़ियाँ चाहिए मुझे लिस्ट दिखा दो, उसके बाद मैं वो सारी चीजें तुम्हारे लोकेशन पे भिजवा दूंगा।
अरे ठीक है ठीक है अंकल, ये रहा लिस्ट। और आप एक ना ट्री हाउस बनवा रहे हैं हम, तो उसके लिए लकड़ियाँ चाहिए होंगी, तो फटाफट से वही लकड़ियाँ निकालना जो बहुत ज़्यादा मजबूत हो।
अरे ठीक है, अच्छी क्वालिटी की तुम्हारे को लकड़ियाँ दूंगा, फ्रैंकलिन नाम है ना तुम्हारा?
अरे हाँ, और गाइस देख रहे हो भाई यहाँ पर तो सही में बहुत सारी लकड़ियाँ हैं भाई, ये सारी अच्छी क्वालिटी की लग रही है।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये तो बहुत मोटी मोटी लकड़ियाँ हैं, इतनी मोटी लकड़ियाँ मेरे ख्याल से हमें नहीं चाहिए।
पता नहीं भाई अंकल ने तो ऐसी ही मंगवाई थी। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, मैंने इसको लिस्ट दे दिया है, फटाफट से ये बंदा हमें अच्छी लकड़ियाँ निकाल के भिजवा देगा।
अरे भाई कलवे वेट कर यार, वो अंकल हमारे को देंगे और हमें खुद ही लेके जाना पड़ेगा।
अच्छा ऐसा है क्या अंकल, आप भिजवाओगे नहीं हमारे घर पे?
अरे तुम्हारे को मैं दे दूंगा ना, तुम लेके चले जाना। तुम चाहो तो मेरी ट्रक का इस्तेमाल कर सकते हो और ट्रक को बाद में मेरे पास वापस भिजवा देना।
ठीक है ठीक है, जल्दी से सारी चीजें निकलवा दो।
ठीक है अभी निकल आता थोड़ी देर में।
चलो गाइस वो बंदा तो चला गया भाई, उस समय से मेरे को परेशान कर दिया था इस बंदे ने। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, अब आराम से इसके अंदर इस ट्रक को अटैच करवाएंगे।
अरे अरे फ्रैंकलिन भैया ये तो अटैच ही नहीं हो रहा।
अरे हो जाएगा। अरे वाह भाई अटैच हो गया।
अरे भाई कमाल कमाल कर दिया तूने तो कलवे।
चलो गाइस हम लेके जा रहे हैं बहुत सारी लकड़ियों को। अरे SHINChan जल्दी से आ जा।
अरे ठीक है फ्रैंकलिन भैया वेट, हम दोनों अभी बैठ जाते हैं।
अरे अंकल तब तक आप हमारी गाड़ी का ध्यान रखना।
अरे कोई बात नहीं कोई बात नहीं, तुम्हारी गाड़ी यहीं पे पड़ी रहेगी, चिंता मत करो। पेमेंट वेमेंट मेरे को ऑनलाइन कर दिया ना तुमने?
अरे हाँ अंकल मैंने पेमेंट कर दिया। फटाफट से चलते इन सभी लकड़ियों को लेकर अपने प्लॉट के पास। ओह चलो ये दोनों भी रेडी हो गए, फटाफट से इस लंबी सी ट्रक को लेकर आगे चलते। अरे भाई कहीं इसका पीछे का हिस्सा ना निकल जाए।
अरे नहीं निकलेगा। अरे रुक जाओ रुक जाओ सभी लोग रुक जाओ, देखो इतनी लंबी चौड़ी ट्रक आ रही है यार। ओ माय गॉड। अब फ्रैंकलिन भैया फटाफट से भगा लो इसको।
इसको आराम से ले जाना पड़ेगा, ये काफी ज्यादा बड़ी ट्रक है भाई। देखो गाइस हैंडलिंग भी नहीं हो रही मेरे से तो।
अरे भाई कलुए बात तो सही है, बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी ट्रक है, इसको आराम से ही ले चले। ओ माय गॉड कलुए गिर ना जाए।
अरे कहीं पीछे की लकड़ियां ना गिर जाए भाई, कहीं पता चले वहां पर हम पहुंचे और एक भी लकड़ी नहीं है।
अरे भाई कलुए आराम आराम से चल, यहाँ तो हाथी हाथी भी घूम रहे रोड पे।
अरे कोई दिक्कत नहीं, हमें तो आराम से जाना है। ओ भाई, अरे भाई पीछे का हिस्सा ही पलट जाएगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया आप आराम से नहीं चला रहे हो, मैं नोटिस कर रहा हूँ आप बहुत स्पीड में चला रहे हो।
कोई दिक्कत नहीं, अब आराम आराम से चलते हैं।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया आराम आराम से चलो, कोई जल्दी नहीं है, आराम से चलेंगे तो आराम से सारे काम हो जाएंगे।
चलो गाइस अब फटाफट से अपने लोकेशन के पास पहुंचते हैं। अरे भाई साहब SHINChan एक ट्री हाउस के लिए हम भाई कितनी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं। चलो गाइस देखते हैं अब भाई ये हमारा ट्री हाउस कब बनता है।
अरे फ्रैंकलिन भैया मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है, याद रखना, इसलिए मेहनत से नहीं डरना चाहिए।
भाई मजा तो बहुत आ रहा है। चलो गाइस फटाफट से इन सभी लकड़ियों को लेकर चलते हैं अपने प्लॉट के पास।
अरे भाई कल ये देख प्रोग्रेस हो गया। ओ माय गॉड इतना सारा काम करवा दिया अंकल ने।
अरे वाह भाई साहब बेसिक स्ट्रक्चर दिख रहा है हमारे ट्री हाउस का।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया वो देखो यार ट्री भी लग गया यहाँ पे, और अंकल ट्री हाउस के ऊपर वो देखो बाकी का काम कर रहे हैं।
अरे बढ़िया बढ़िया अंकल मजा आ गया। देख रहे हो गाइस अब तो हमारा ट्री हाउस बन ही जाएगा।
अरे हाँ वो तो बन जाएगा, तुम लकड़ियाँ ले आए क्या?
अरे हाँ अंकल ये देखो हम तो भाई बहुत सारी लकड़ियाँ लेकर आ गए हैं। SHINChan दिखा दे अंकल को।
अरे हाँ हाँ फ्रैंकलिन भैया ये देख लो अंकल यहाँ पे बहुत सारी लकड़ियाँ हैं।
अरे वाह तुमने तो कमाल कर दिया। अब देखो इतनी सारी जो लकड़ियां तुम लाए हो इससे तुम्हारे घर का स्ट्रक्चर बनेगा, घर की फ्लोरिंग्स, घर की छत, बाकी सारी चीजें बन जाएंगी।
वाह बढ़िया भाई, इनको ना काट काट के यूज करा जाएगा गाइस, और भाई बहुत ही ज्यादा तगड़ा लगने वाला है हमारा ट्री हाउस।
हाँ फ्रैंकलिन भैया बात तो सही है, अच्छा हुआ हम लोगों ने ट्री हाउस बनाने का फैसला किया। और हाँ ये तो नॉर्मल वाले हाउस अपग्रेड से भी अच्छी चीज है।
गाइस आज तो सही में बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। ये देखो गाइस यहाँ पर बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं और आज मेरे को लग रहा है हमारा ट्री हाउस बन ही जाएगा।
फ्रैंकलिन भैया ऊपर देखो अंकल ने कितनी ज्यादा प्रोग्रेस कर ली।
बढ़िया अंकल बढ़िया, मजा आ गया।
अरे रुक जाओ, अभी तो मेरे और भी वर्कर्स आ रहे हैं और वो और भी अभी यहाँ पे प्रोग्रेस करने वाले हैं। ठीक है ना फ्रैंकलिन, तुम लोग थोड़ा वेट करो, जाओ घूम कर आओ, उसके बाद देखना और भी चीजें यहाँ पे तुम्हारे को दिख जाएंगी।
बढ़िया भाई मजा तो आ ही रहा है गाइस। देखो आपको क्या लगता है गाइस कमेंट बॉक्स में बताना ये ट्री हाउस कैसा होने वाला है।
अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे हिसाब से तो ये बहुत ही ज्यादा तगड़ा लगने वाला है। फ्रैंकलिन भैया मैं होता तो दस में से दस नंबर दे देता।
अरे हाँ भाई रुक जा भाई, अभी तो बना नहीं है भाई, जब बन जाएगा फिर नंबर दियो।
अरे बन जाएगा तो दस में से दस नहीं दूंगा, दस में से सौ नंबर दूंगा।
ओह भाई मजा ही आ जाएगा फिर तो। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, हम घूम कर आते हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया चलो थोड़ा सा यार बर्गर वर्गर खा के आते हैं, मजा आएगा। तब तक आके देखेंगे क्या पता और भी ज्यादा प्रोग्रेस देखने को मिल जाए।
अरे हाँ भाई ये तो तू बहुत ही सही बोल रहा है। चलो गाइस अब फटाफट से गाड़ी लेते हैं यहाँ से। अरे कोई आ ही नहीं रहा भाई, एक काम करते हैं ना, यहाँ पर जितनी भी गाड़ियाँ खड़ी हैं इनमें से एक गाड़ी ले लेते हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया कौन सी गाड़ी लोगे? अरे भाई कलुए कोई भी गाड़ी उठा के ले आ, मेरे को तो भूख लगी है, मैं तो कहता हूँ सीधा घर चलते हैं।
अरे हाँ ओ माय गॉड वेट, ये रेड वाली कार तो बहुत ज्यादा मस्त लग रही है। चलो गाइस फटाफट से इसी को लेकर चलते। नहीं भाई ये जीप ज्यादा मस्त लग रही है।
अरे कौन सी मस्त है फ्रैंकलिन भैया, जो भी मस्त हो हमारे पास लेके आ जाओ फटाफट से।
भाई मैंने ये वाली गाड़ी पिक करी है भाई, मस्त है ना?
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया काफी तगड़ी है, चलो फटाफट से बैठते हैं और चलते हैं सीधा अपने घर पे।
चलो गाइस फाइनली हम सभी लोग रेडी हो गए हैं, फटाफट से चलते हैं अपने घर के पास और देखते हैं अंकल का घर। भाई अंकल ने अपना घर कितना बना लिया होगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया अंकल का घर मेरे ख्याल से रेडी हो चुका होगा, लेकिन जब हमारा घर यानी कि हमारा ट्री हाउस रेडी होगा तब वो अंकल भी देखने आएंगे ना, तो बिल्कुल चौंक जाएंगे।
सही बात है। चलो गाइस फटाफट से घूम के आते हैं। अभी तो हमारा घर बन ही रहा है, मतलब ट्री हाउस बन ही रहा है, थोड़ी देर बाद आएंगे और देखेंगे प्रोग्रेस अपने ट्री हाउस की।
अरे हाँ हाँ कलुए भगा ले गाड़ी को।
ओ भाई साहब SHINCHAN ये देख घर पहुंचते पहुंचते शाम हो गई भाई, देख रहा हूँ माय गॉड गाइस कुछ ज्यादा ही टाइम हो गया।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, और ये देखो हम पहुंच भी गए, ये रहा अंकल का घर। काफी ज्यादा प्रोग्रेस हो गई है मेरे ख्याल से।
अरे हाँ भाई ये देखो यहाँ पर यार काफी ज्यादा प्रोग्रेस हो चुका है। और गाइस ऊपर देखो अभी भी वो लकड़ियां यहीं पर है।
अरे भाई मेरे ख्याल से तो कुछ भी प्रोग्रेस नहीं हुआ है। अरे जो भी हो अंकल खड़े हैं, अंकल से ही पूछ लो।
अरे अंकल कैसे हो आप, अपने घर के ऊपर क्या बनवा रहे हो?
अरे कैसे हो तुम फ्रैंकलिन? मैं अपने घर के ऊपर कुछ खास चीज बना रहा हूँ, एक सेकंड। हाँ तो मैं कह रहा था मेरे घर के ऊपर मैंने अपग्रेड का सोचा था, इसलिए मैं ये अपग्रेड करवा रहा हूँ।
अरे अंकल है क्या ये, जरा बताओ तो।
अरे देखो मैं एक और फ्लोर बनवा रहा हूँ और मैं सोच रहा हूँ क्यों ना फ्लोर बनवाने के बाद इसमें बहुत सारे मैं लिफ्ट वगैरह लगवा दूं और इसको थोड़ा हाई टेक बनवाऊं।
अच्छा मॉडिफाई करवा रहे हो क्या अंकल?
अरे हाँ हाँ हाउस को मॉडिफाई करा रहा हूँ, अपग्रेड कर रहा हूँ एक तरीके से।
ओ माय गॉड अंकल के पास तो काफी ज्यादा पैसे होंगे तभी इतना बड़ा घर बनवा रहे हैं अपने घर के ऊपर। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं अंकल, ठीक है ठीक है, जब बन जाएगा तो मेरे को जरूर बुलाना।
अरे ठीक है बुलाऊंगा तुम्हारे को, जरूर बुलाऊंगा।
अरे अंकल हम भी ट्री हाउस बना रहे हैं।
अरे क्या, क्या, क्या बोला, तुम भी ट्री हाउस बना रहे हो?
अरे भाई साहब SHINCHAN तूने ये क्यों बता दिया?
अरे अरे अंकल मैं तो मजाक कर रहा था।
<laughs> मैं भी डेली मजाक करता हूँ, कोई बात नहीं, बाबा एंजॉय करो तुम लोग।
चलो गाइस फटाफट से गाड़ी में बैठते और चलते। भाई अंकल का प्रोग्रेस तो कुछ ज्यादा ही हो गया है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया छोड़ो ना अंकल को, अब मेरे ख्याल से काफी टाइम हो गया है और अब हम लोगों को जाना चाहिए अपने ट्री हाउस के पास।
अरे भाई साहब SHINCHAN तेरे को क्या लग रहा है भाई हमारा ट्री हाउस बन गया होगा?
अरे फ्रैंकलिन भैया पता नहीं, लेकिन हम कई घंटों से ड्राइव कर रहे हैं, मेरे ख्याल से कुछ प्रोग्रेस तो हुआ होगा ना।
अरे भाई रुको रुको गाइस फटाफट से गाड़ी के अंदर ही बैठ जाता हूँ भाई, बाहर रहना तो सेफ नहीं है। चलो गाइस फाइनली मैं गाड़ी में बैठ गया। ओह भाई पुलिस क्यों आ गई?
अरे पता नहीं फ्रैंकलिन भैया आप आराम से चलाओ गाड़ी, नहीं तो पुलिस हमें ना पकड़ ले।
अरे हमें क्यों पकड़ेगी, हमने थोड़ी ना कुछ गड़बड़ करा है। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, फटाफट से चलते हैं अपना ट्री हाउस देखने। मेरे को तो लग रहा है ट्री हाउस बन गया होगा।
अरे भाई क्या बात कर रहे हो, इतनी जल्दी ट्री हाउस थोड़ी ना बनेगा।
अरे बन सकता है भाई, अंकल को देखा नहीं अंकल ने कितने सारे वर्कर्स बुला लिए थे।
अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे ख्याल से अंकल ना अभी और भी बहुत सारे वर्कर्स को कॉल कर रहे थे, तो और भी वर्कर्स आ गए होंगे वहां पे।
अरे भाई आज बन जाए ना हमारा ट्री हाउस तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा भाई, फिर तो भाई मजा आएगा, हम आराम से अपने ट्री हाउस में घूम सकते हैं।
अरे हाँ बात तो सही बोली फ्रैंकलिन भैया। चलो गाइस फटाफट से चलते हैं अपने ट्री हाउस के पास, देखते हैं वहां का प्रोग्रेस।
ओ माय गॉड चलो गाइस फटाफट से गाड़ी भगाते हैं। तो चलो गाइस फाइनली ये देखो हम तो अपने लोकेशन के पास पहुंच गए और गाइस हमारा ट्री हाउस तो बस बन ही गया होगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया इतनी जल्दी थोड़ी ना बनेगा। अरे भाई कलवे ये देख यार काफी सारी प्रोग्रेस कर ली इन लोगों ने।
ओ माय गॉड मजा आ गया, thank you thank you uncle, आपने तो मेरा ट्री हाउस कंप्लीट करवा दिया।
अरे रेडी नहीं हुआ है अभी, देखो ये बेसिक स्ट्रक्चर है एक्चुअली। इस पे हम लोग थोड़ा ऊपर जाके देखेंगे कि अभी फ्लोर की प्लानिंग कहाँ करनी है, कहाँ छत बनेगा, कहाँ बाकी कमरे बनेंगे। अभी ये बेसिक स्ट्रक्चर है।
अरे अंकल वो सब तो ठीक है, पर इस ट्री हाउस पर कितने फ्लोर्स बनेंगे ये बता दो।
अरे देखो दो फ्लोर्स बनाऊंगा और बहुत सारे अभी स्टेयर्स भी लगाएंगे, तो लगा लो काफी सारा काम है। एक काम करो, आज रात तक तुम लोग वेट करो, कल सुबह मैं ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर और पूरा ट्री हाउस रेडी करवा के तुम्हारे को दे दूंगा।
ठीक है ठीक है, ये तो बहुत ही बढ़िया बात है अंकल, फिर आपसे मिलते हैं कल सुबह।
ठीक है ठीक है, कल सुबह आना और सारे काम को हम लोग फिनिश कर लेंगे पूरी रात भर में।
चलो गाइज मैं तो चला, फिर एक काम करते हैं ना SHINChan, बाहर ही घूमे फिर।
अरे हाँ हाँ फ्रैंकलिन भैया आराम से टहलते हैं, बस एक रात की ही तो बात है।
ठीक है भाई, फिर एक रात की बात है तो फटाफट से घर ही चलते हैं और आराम से सो के आएंगे।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया बस अब चलते हैं, वैसे भी मैं भी थक गया हूँ, सो के आराम से कल सुबह आएंगे और फिर देखेंगे अंकल जी ने कितना प्रोग्रेस किया है।
अरे भाई अंकल ने बोल तो दिया कल आराम से बन जाएगा।
अरे हाँ यार, बोला तो है कि पूरी रात इनके वर्कर्स काम वाम करेंगे और पूरा का पूरा ट्री हाउस रेडी कर देंगे। चलो गाइस चलते हैं फटाफट से घर पे और उसके बाद रात होने का वेट करते हैं।
अरे हाँ चलो गाइस फटाफट से अपनी गाड़ी भगा ली जाए। अरे SHINChan ये देख भाई, घर पहुंचते पहुंचते तो भाई बारह बज गया। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं, अब आराम से जाएंगे, खा पी के आराम से सोएंगे, फिर दोबारा से आएंगे हम अपने ट्री हाउस के पास।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया दोबारा से ट्री हाउस के पास जाएंगे, वैसे कल ही जाना है, अब तो आराम से जाएंगे। अरे फ्रैंकलिन भैया ये देखो, ये लोग भी रात में काम कर रहे हैं।
अरे भाई मेरे को लग रहा है भाई हमारे पड़ोस वाले अंकल तो घर बनवा के ही दम लेंगे भाई, ये रात भर काम करेंगे वर्कर से, तो बहुत ही बढ़िया बात है। चलो गाइस मैं तो चला सोने, अरे तुम दोनों भी आ जाओ जल्दी से सोते हैं।
अरे ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया अभी आते हैं।
अरे भाई ये रहा मेरा बेड, मैं चला सोने, आराम से सोते हैं, फिर आराम से सुबह उठेंगे और अपने ट्री हाउस को चलकर देखेंगे। ओ वाओ गाइस ये देखो भाई मैं तो बहुत ही जल्दी उठ गया सुबह सुबह। अरे SHINChan मजा ही आ गया, चलो तुम दोनों रेडी हो?
अरे हम तो पहले से ही रेडी थे फ्रैंकलिन भैया, मैं बस अब ज्यादा इंतजार करना नहीं चाह रहा हूँ, मेरे को बस ट्री हाउस दिखा दो फटाफट से।
अरे ठीक है ठीक है, फिर देर किस बात की, फटाफट से रेडी हो जाओ और मेरे पीछे आओ, फिर चलते हैं सीधा अपना ट्री हाउस देखने।
अरे फ्रैंकलिन भैया ट्री हाउस बना होगा कि नहीं?
अरे भाई अंकल ने बोला था कि रेडी कर देंगे, इसका मतलब रेडी होगा।
अरे हाँ रेडी होगा। चलो गाइस फटाफट से अपनी गाड़ी के अंदर बैठते हैं। ये व्हाइट वाली गाड़ी तो मेरी सही में फेवरेट गाड़ी है। अरे तुम दोनों कहाँ रह गए, जल्दी से आ जाओ, मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ अपने ट्री हाउस को देखने के लिए।
अरे भाई कल वे हम लोग रेडी हो चुके हैं, फटाफट से गाड़ी भगा ले यार प्लीज, जल्दी लेके चलना, मेरे को वेट करने का मन नहीं कर रहा।
अरे हाँ चलो, अरे भाई कुछ ज्यादा ही जल्दीबाजी हो गई भाई, हमारी गाड़ी तो बिल्कुल स्लिप हो गई थी।
अरे कोई बात नहीं फ्रैंकलिन भैया, इतनी ज्यादा जल्दीबाजी भी नहीं करनी है, आराम आराम से चलो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस एक दो घंटे में पहुंच जाएंगे।
अरे भाई ये क्या कर रहा है भाई, ये कहाँ से इंडिकेटर तक नहीं दिया इसने।
अरे भाई कोई बात नहीं कलुए, दूसरों के ऊपर गुस्सा मत निकाल।
अरे भाई मेरे को जल्दी हो रहा है भाई, मेरे को अपना ट्री हाउस देखना भाई, मजा ही आ जाएगा। चलो गाइस फटाफट से चलते हैं इस रास्ते से। ओ भाई अभी तक नहीं पहुंचे हम, कर क्या रहे हैं हम लोग?
अरे फ्रैंकलिन भैया आप ढंग से गाड़ी नहीं चला रहे हो, कब से देख रहे हो, बड़ी स्लो स्लो चलाए जा रहे हो।
अरे तेरे को क्या लग रहा है SHINChan, क्या वो रेडी हो गया होगा?
अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे हिसाब से तो रेडी हो जाना चाहिए, बाकी देखते हैं कि अभी तक रेडी हुआ है कि नहीं।
भाई हमारा ना ट्री हाउस बस बन जाए भाई, इतने दिन से हम परेशान हो रहे हैं बहुत ज्यादा।
अरे हाँ बात तो सही है कलुए, इतने दिनों से हम लोग परेशान है, पता नहीं वो ट्री हाउस कब बन के रेडी होगा।
चलो गाइस लोकेशन तो सही है, मैं सही जा रहा हूँ ना?
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया जा तो बिल्कुल सही रहे हो, मेरे ख्याल से ऊपर साइड में था कहीं।
अरे हाँ इस साइड से जाना है। अरे हाँ ओ भाई ट्री हाउस दिख भी रहा है।
अरे भाई कल वो हमारा ट्री हाउस है क्या?
अरे हाँ भाई हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ गाइस वही ट्री हाउस है हमारा।
अरे फ्रैंकलिन भैया तब तो बहुत मजे आने वाले गाइस, मेरे को भी दिखा, बहुत बड़ा था वो तो।
ओ भाई अंकल ने तो पूरी रात कमाल ही कर दिया भाई, अंकल तो सही में जादूगर है।
अरे भाई जादूगर ही है अंकल। अरे कल क्या कर रहा, प्लीज जल्दी ले चल, जल्दी जल्दी जल्दी।
ओ भाई पहुंच रहे पहुंच रहे गाइस, आज तो सही में मजा आ रहा है गाइस। अगर आपको मजा आ रहा है तो जाकर वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। फाइनली गाइस ये देखो अंकल ने कमाल कर दिया।
अरे भाई कल वे देख रहा साइज देख रहा, कल को कितना छोटा था, आज भाई पूरा रेडी हो चुका है।
अरे वाह uncle thank you thank you, आपने तो पूरी रात में भाई कमाल कर दिया।
अरे थैंक यू आपका भी, और मेरे वर्कर्स का थैंक यू बोलो क्योंकि इन लोगों ने बहुत मेहनत की है। ये देखो अभी नीचे थोड़े बहुत पत्थर वत्थर बचे हुए हैं तो इनको मेरे वर्कर्स हटा देंगे थोड़ी देर में।
अरे अंकल आपने तो सही में कमाल करके दिखा दिया। SHINChan तू देख रहा है हमारा ट्री हाउस कुछ ज्यादा ऊंचाई पर नहीं है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया बात तो सही है, कुछ ज्यादा ही ऊंचा है हमारा ट्री हाउस, लेकिन इसी चीज का तो मजा है।
सही बात है गाइस, अभी फटाफट से ये सारी चीजें भी हट जाएंगी यहाँ से। अंकल आप हटवा रहे हो ना ये सारी चीजें?
अरे बस मेरे को दस मिनट दो, दस मिनट में सारी चीजें यहाँ से क्लीन और क्लियर हो जाएंगी।
गाइस फिर तो भाई हमारा जो ट्री हाउस का लुक आएगा ना वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन लगेगा। और गाइस देख रहे हो भाई सही में आज तो मज़ा ही आ गया। फाइनली भाई हमारा सपना पूरा हो गया। SHINChan देख ले भाई, तेरे लिए मैंने ट्री हाउस बनवा दिया।
हाँ फ्रैंकलिन भैया आप तो सही में कमाल के हो, फ्रैंकलिन भैया की जय हो। माय गॉड हमारे फ्रैंकलिन भैया ने बहुत अच्छा काम किया। फ्रैंकलिन भैया एक बात बताओ।
हाँ हाँ बोल बोल, पूछ पूछ।
अरे फ्रैंकलिन भैया इस ट्री हाउस का टूर कब लेंगे?
अरे अभी थोड़ी देर में ले लेंगे, जब यहाँ से सारे वर्कर्स जाएंगे ना, और मैं अंकल को पेमेंट कर दूंगा फिर।
अरे ठीक है ठीक है फ्रैंकलिन भैया, चलो वेट करते हैं दस मिनट का, उसके बाद ये वर्कर्स हट जाएंगे और यहाँ से मलबा भी हटा देंगे।
ऑल राइट गाइस ये देखो हमारा ट्री हाउस फाइनली बन चुका है। SHINChan तू देख रहा है हमारा tree house, oh my God ये तो कुछ ज्यादा ही मजेदार सा लग रहा है।
अरे फ्रैंकलिन भैया बहुत प्यारा लग रहा है, मैं तो कहता हूँ इसका जल्दी से हम टूर ले लेते हैं।
अरे हाँ आप लोग जाइए मजे से इसका टूर लीजिए और उसके बाद पहले पेमेंट कर दीजिए। वैसे सही कर रहे हैं आप, पहले पेमेंट कर दीजिए।
चलो गाइस अंकल को पैसे ट्रांसफर करते हैं। अंकल फाइनली मैंने आपके पैसे ट्रांसफर कर दिए।
अरे thank you thank you Franklin, अब जाइए मजे कीजिए, एंजॉय कीजिए।
ओ my गॉड गाइस आज तो सही में मजा ही आ गया। Uncle thank you thank you, आपने तो मेरे को सही में बहुत ज्यादा खुश कर दिया इस ट्री हाउस को बनवाकर।
अरे कोई बात नहीं, ये तो हमारा फर्ज था।
अरे फ्रैंकलिन भैया चलो फटाफट से ऊपर चलते हैं, पहले आप जाओ सीढ़ियों की मदद से, उसके बाद हम भी ऊपर पहुंचते हैं।
ठीक है मैं चला पहले। ओ माय गॉड स्टेयर्स भी काफी हाई क्वालिटी के हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया कल तक कोई भी काम रेडी नहीं था, लेकिन अंकल ने बहुत मेहनत करी अपने वर्कर्स के साथ में मिलके।
सही बात है uncle, thank you thank you uncle. ये गिरेगा तो नहीं?
अरे बिल्कुल नहीं गिरेगा, ये अपनी जगह और पोजीशन पे लॉक्ड है बिल्कुल।
अरे हाँ सही बात है, अंकल ने तो कुछ ज्यादा ही अच्छे से कंस्ट्रक्शन करवा रखा है। देख रहे हो गाइस, ओ माय गॉड, और अंकल यहाँ पर तो बहुत सारी चीजें भी लगवा रखी हैं।
अरे मैंने बहुत सारी चीजें लगवा दी थी क्योंकि आपका बजट थोड़ा सा ज्यादा था, मैंने देखे कुछ पैसे बच रहे इसलिए फ्रिज और बाकी जितनी भी चीजें थी आइटम्स वगैरह थे वो सारे मैंने मंगा के आपका होम जो है वो फर्निश कर दिया अच्छे से।
अरे हाँ भाई ये ट्री हाउस तो फुल्ली फर्निश्ड है गाइस, देख रहे हो। ओ भाई मजा तो बहुत आ रहा है। देखो गाइस मैं यहीं से आया था ऊपर और ये ट्री हाउस तो कुछ ज्यादा ही मजेदार है। वेट एक्वेरियम,
जी हाँ एक्वेरियम है। वैसे इसके अंदर की मछलियां असली नहीं है, बट वो सिर्फ शो पीस है।
भाई ये डायमंड की तो नहीं कहीं?
अरे डायमंड नहीं है बट लेकिन काफी अच्छी मछलियां हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया वेट यार, मेरे को तो आने दो और चॉप को भी लेके आता हूँ।
अरे हाँ भाई जल्दी से आ जाओ, मैं तो भूल ही गया तुम दोनों को। जल्दी से आकर देखो यहाँ से नज़ारे।
अरे फ्रैंकलिन भैया वेट, हम लोग भी आते हैं। अरे भाई जल्दी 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 चल जल्दी। अरे हाँ हाँ चल रहा हूँ चल रहा हूँ। ओ माय गॉड सीढ़ियाँ तो काफी अच्छी क्वालिटी की है, सही बोला था आपने फ्रैंकलिन भैया।
अरे SHINCHAN तू गिर मत जियो, जल्दी से आ जाओ ऊपर।
अरे हाँ हाँ नहीं गिरूंगा फ्रैंकलिन भैया, मैं तो काफी उतावला हूँ, मेरे को बस हमारा ट्री हाउस देखना। ओ माय गॉड चॉप ये देखो, अरे भाई क्या ही ट्री हाउस है। ओ माय गॉड ये देखो पेंटिंग बहुत ही महंगी सी लग रही है। और यहाँ पे ये देख भाई क्या ही क्वालिटी है दीवार की और साथ में छत की। ओ माय गॉड बहुत ही प्यारा लग रहा है। और ये हमारा ट्री हाउस।
अरे हाँ मतलब यहाँ से ट्री भी जा रहा है। और गाइस देखो यहाँ पर डाइनिंग टेबल भी है, किचन भी है, ओ भाई फ्रिज वगैरह बहुत सारी चीजें हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया खाना वाना पका सकते हैं, किचन विचन सारी चीजें सेट कर दी अंकल ने। ये देखो यहाँ पे लॉन्ड्री वगैरह कर सकते हैं और साथ में यहाँ से नजारे। ओ माय गॉड
गाइस नज़ारों के ही तो पैसे हैं।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, अरे भाई कलवे बहुत ही बहुत ही अच्छा ट्री हाउस तूने बनवा दिया।
सही बात है भाई, पर काफी पैसे भी लग गए। अरे SHINCHAN तू कहाँ जा रहा है?
मैं तो ऊपर जाऊंगा ऊपर, क्योंकि यहाँ पे दो दो फ्लोर्स है। ओ माय गॉड मजा आ गया।
अरे SHINCHAN रुक जा भाई, मेरे लिए तो रुक जा भाई, तू कहाँ पहुंच गया?
अरे ऊपर आ जाओ फ्रैंकलिन भैया।
चलो गाइस मैं भी चलता हूँ ऊपर, पता नहीं ये कहाँ से पहुंच गया। अच्छा ये रहा ना रास्ता ऊपर जाने के लिए। ओ माय गॉड मैं भी आ गया SHINCHAN ऊपर। ओ भाई ये वाला एरिया तो कुछ ज्यादा ही मस्त है भाई, सेकंड फ्लोर तो अपने आप में बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है।
अरे फ्रैंकलिन भैया देखो यहाँ पे पूल टेबल है, यहाँ पे बेडरूम है, यहाँ पे देखो सोफा वोफा लगा रखा है, सिटिंग विटिंग का यहाँ पे सारा सिस्टम बना रखा है। और ऊपर से हमारा पेड़ जो है वो एक नेचुरल टच दे रहा है।
भाई सही बात है भाई, पूरा घर पेड़ के ऊपर बना रखा है भाई, कोई बनवा सकता है क्या ऐसा घर?
अरे हाँ बात तो सही है, कोई नहीं बनवा सकता खुलवे।
चलो गाइस अब फटाफट से सेकंड फ्लोर को एक्सप्लोर करते। वेट भाई साहब SHINCHAN मैं सपना तो नहीं देख रहा?
अरे कौन सा सपना, क्या बात कर रहे हो फ्रैंकलिन भैया?
अरे SHINCHAN ध्यान से देख, यहाँ पर तो बहुत सारा पैसा है।
अरे फ्रैंकलिन भैया कहीं वो अंकल गलती से भूल तो नहीं गए?
पता नहीं भाई हमारे लिए गिफ्ट दे दिया गया अंकल ने। चलो गाइस कोई दिक्कत नहीं। और देखो गाइस यहाँ पर बहुत सारे वेपन्स वगैरह भी हैं, असॉल्ट राइफल है, स्नाइपर्स हैं, बहुत सारी गन्स हैं।
अरे भाई कलवे और क्या क्या चीजें हैं? ओ माय गॉड उधर चल के देखते हैं, उधर बहुत सारी चीजें हैं।
सही बात है। चलो गाइस ओ माय गॉड यहाँ पर एक सोफा है, एक लैपटॉप है, यहाँ पर एक बेडरूम भी है भाई। बेडरूम तो कुछ ज्यादा ही ओपन है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया ये बेडरूम का कमरा बहुत अच्छा बना रखा है, एक बेड लगा रखा है, एक साइड में ये गोल वाली टेबल है और उस साइड में ये क्या शावर है क्या?
अरे हाँ ये रहा हमारा बाथरूम।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया और शीशे का दरवाजा, ओ माय गॉड ये तो काफी प्रीमियम लग रहा है, मस्त है फ्रैंकलिन भैया। और कौन सी जगह है?
और तो यार कुछ ज्यादा है नहीं। यहाँ पर हमारा एक पूल टेबल है जहाँ से हम अपना गेम खेलेंगे।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया और वो देखो वहां पे एक और छोटा सा सोफा है। एक सेकंड, यहाँ बलकोनी है क्या?
अरे वाह भाई इसी का तो वेट था गाइस, अंकल ने तो एक डेडिकेटेड बालकोनी दे रखा भाई, यहाँ से यार अलग ही लेवल का व्यू आ रहा है।
अरे भाई कलवे मेरे को भी देखना है।
अरे रुक जा यार, उस साइड से चलते हैं। अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे को भी दिखाओ ना बलकोनी।
अरे आओ ना जल्दी, तुम दोनों क्या कर रहे हो? SHINCHAN तू तू वेपन निकाल लिया क्या तूने?
अरे फ्रैंकलिन भैया मैं उधर से चुरा के ले आया था।
अरे वेपन जल्दी से अंदर रख।
अरे ठीक है ठीक है, अभी रखता हूँ।
चलो गाइस ये दोनों भी यहाँ पर आ गए बालकोनी में और गाइस ये दोनों तो अलग ही धूप सेक रहे हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये बालकोनी तो बहुत मस्त है। ओ माय गॉड, यहाँ से पूरा का पूरा लॉस सैंटोस दिखता है, देखो पूरा का पूरा शहर दिख रहा है।
वेट ये चिड़िया कैसे है?
अरे फ्रैंकलिन भैया ये नकली चिड़िया है, ये तो डेकोरेशन आइटम है।
अरे हाँ भाई ये तो कागज की चिड़िया बना रखी है। देखो गाइस यहाँ पर एक टेलीस्कोप भी है और यहाँ पर हम आराम से लेट कर धूप सेकेंगे।
अरे भाई कल बहुत बहुत तगड़ा घर बनवाया तूने। अरे हाँ ये तो हमारे बगल वाले अंकल जो है ना शर्मा जी, उनके घर से भी बहुत ज्यादा तगड़ा घर है।
और ये किसकी पिक्चर है बे?
अरे भाई पता नहीं कल ये किसकी पिक्चर है। अरे जिसकी भी है छोड़ो ना, हमें क्या करना है।
भाई सही बात है, हमें तो मजा आ रहा है भाई, हमें तो मजे लेने से मतलब है। यहाँ पर हम आराम से नहाएंगे।
फ्रैंकलिन भैया वेट यार, बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो रहे हो आप तो। आज का दिन सही में बहुत अच्छा दिन था मेरे लिए।
गाइस सही बात है, आज तो कुछ ज्यादा ही मजा आ गया। गाइस अगर आपको भी आज वाली वीडियो अच्छी लगी तो जाओ जाकर फटाफट से वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और गाइस कमेंट बॉक्स में आप लोग बताना आपको हमारा ट्री हाउस कैसा लगा, इसको 10 में से जाकर नंबर दो।
हाँ गाइस 10 में से रेटिंग दो। मैं तो यार ऑब्वियसली जैसा कि मैंने पहले बोला था 10 में से मैं 100 नंबर दूंगा।
100 नंबर भाई ये तो कुछ ज्यादा ही बड़े नंबर्स होते हैं।
अरे फ्रैंकलिन भैया वैसे आज तो सही में बहुत ज्यादा मजा आ गया। गाइस एक और काम करो, जाओ जाकर हम लोगों को फॉलो कर लो Instagram, एक्स और साथ ही में गाइस Facebook पे। और गाइस आज के लिए बस नहीं, ठाड़ा good bye।
Good bye good bye.